अस्सलामुअलैकुम आप सभी को, मैं Saima Khan मेरे इस चैनल Saima Ke Dastarkhan में आप सभी का welcome करती हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सभी खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए पकोड़े की रेसिपी लेके आई हूँ, जो कि बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। ये बेसन के पकौड़े की रेसिपी है, बहुत टेस्टी लगता है ये शाम के नाश्ते के लिए, सुबह के नाश्ते के लिए ये बहुत ही परफेक्ट रेसिपी है। बहुत जल्दी बनने वाला और बहुत ही आसान तरीके से आप इसे बना सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना हम शुरू करते हैं। तो ये हमने 10 मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं, इसे हमने छील लिया है और इसे हमने धो के रख लिया है। अब इसके बाद हम इसे बारीक बारीक काट लेंगे। तो इसके ऊपर के हिस्से को इस तरह से निकाल के हम इसे बारीक बारीक काट लेंगे। ये देखिए, इस तरह से हमें इसे बहुत बारीक बारीक काटना है। तो ये हमने सभी अनियन को बहुत अच्छे से चॉप्ड कर लिया है, आप लोग देख सकते हैं बहुत अच्छे से इसे हमने काट लिया है। पकौड़े के बैटर में जो भी लगेगा ये हम आपको बता रहे हैं। ये देखिए, ये हमने जो प्याज काट के रखा है ये वो है, और ये हमने 1 किलो बेसन लिया है। ये देखिए, और ये हमने धनिया की पत्तियों को बारीक काट के इसे भी हमने रख लिया है। ये देखिए, ये हमने 2 हरी मिर्च को बारीक काट के रख लिया है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग मिर्च डाल सकते हैं। ये हमने हाफ टी स्पून भर के बेकिंग सोडा लिया है और ये हमने 1 टीस्पून भर के नमक लिया है। अब इसके बाद इस कटे हुए प्याज में हम बेसन को डाल देंगे। अब इसके बाद हम इसमें बारीक कटे हुए धनिया को डाल देंगे। अब इसके बाद हम इसमें जो हमने हरी मिर्च काट के रखी है उसे भी हम इसमें डाल देंगे। अब इसके बाद हम इसमें बेकिंग सोडा और जो हमने नमक रखा है उसे भी हम इसमें डाल देंगे। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल सकते हैं, जितना कम या ज़्यादा आप लोगों को लगे। और इन सभी को हम अच्छे से बेसन में मिला देंगे और थोड़ा-थोड़ा करके हम इसमें पानी ऐड करते जाएंगे। बहुत ज़्यादा पानी हमें नहीं डालना है क्योंकि प्याज भी पानी छोड़ता है, इसीलिए हमें बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है। प्याज से भी पानी निकलता है, इसीलिए।
तो ये देखिए, इसका एक परफेक्ट बैटर हमने बना लिया है। ना ही बहुत ज़्यादा पतला है ये, ना ही बहुत ज़्यादा थिक है ये। ये देखिए इस तरह से। अब इसके बाद एक कढ़ाई में हम ऑयल गर्म करने के लिए चढ़ा दिए हैं। ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसके बाद हम इसमें एक एक करके डालते जाएंगे। ये देखिए, पकौड़ों को हम इसमें डालते जाएंगे। ये देखिए इस तरह से बहुत जल्दी बन जाता है ये रेसिपी और बहुत टेस्टी लगता है ये। ये देखिए इस तरह से हमने इसे डाल दिया है। अब ये एक साइड से अच्छे से पक जाए, इसके बाद हम इसे पलट देंगे। ये देखिए, इसे हमें चलाते हुए अच्छे से लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। ये देखिए बहुत अच्छे से ये फ्राई हो रहे हैं, आप लोग देख सकते हैं। तो ये हमारा पकौड़ा बहुत अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब हम इसे निकाल लेंगे। ये देखिए बहुत अच्छे से फ्राई हो चुका है। ये ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी लगता है और अंदर से बहुत ही सॉफ्ट लगता है ये। ये देखिए बहुत अच्छे से ये फ्राई हो चुका है। तो हम इसे निकाल लेंगे। ये देखिए हम इसे निकाल रहे हैं। बहुत टेस्टी लगता है ये बेसन का पकौड़ा। आप लोग इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। इसी तरह हम बाकी पकौड़ों को भी इसी तरह डालते हुए अच्छे से फ्राई कर लेंगे। एक एक करके हम इसे इस तरह से डाल देंगे और इसे भी हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। ये देखिए ये हमारे बाकी पकौड़े भी अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। ये देखिए बहुत अच्छे से ये पक चुका है, आप लोग देख सकते हैं। लाइट ब्राउन सा कलर इसमें आ चुका है। तो ये हमारा पकौड़ा बन के रेडी हो चुका है। हम इसे टमाटर की चटनी के साथ सर्व कर रहे हैं। तो अगर आप लोगों को मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और प्यारा सा कमेंट कर दीजिए। अगर आप लोग मेरे चैनल में पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, मेरे सभी वीडियोस को लाइक कर दीजिए, मेरे सभी वीडियोस पे कमेंट कर दीजिए और मेरे सभी वीडियोस को शेयर कर दीजिए। Thank you. अल्लाह हाफिज़।